banknifty और nifty की trading को जितना ज़्यादा मुश्किल दिखाया गया है कि इसमें अगर हाथ डाले तो हाथ जलने ही जलने हैं, वैसा बिल्कुल भी नहीं है। लोग खूब पैसा कमाते हैं bank nifty और nifty में भी trade करके। इसी बात को साबित करने के लिए मैं आपके सामने एक ऐसी trading strategy लेकर के आया हूँ जिसने सालों साल बहुत ही अमेजिंग रिजल्ट्स दिए हैं। इस स्ट्रेटजी की जो रिजल्ट्स हैं वो बहुत ही अमेजिंग है। और दूसरी इंपॉर्टेंट बात यह है कि ये स्ट्रेटजी बिल्कुल भी कॉम्प्लिकेटेड नहीं है, यानी कि इसमें हम कोई भी इंडिकेटर्स का इस्तेमाल नहीं करते, सिर्फ हमें लेवल्स चाहिए। दो लेवल्स की जरूरत पड़ती है trade करने के लिए और that's it, कोई भी इंडिकेटर की इसमें जरूरत नहीं पड़ती। इसलिए इस video को एंड तक जरूर देखिएगा क्योंकि आपको बहुत कुछ शानदार सीखने को मिलेगा इसमें। और दूसरी बात, अगर आप अभी तक आपने हमारे स्टॉक मार्केट कोर्स को ज्वाइन नहीं किया है, क्योंकि ये कोई नॉर्मल स्टॉक मार्केट कोर्स नहीं है, इसकी वैल्यू भी मैंने सिर्फ 499 रखे हैं ताकि ये बहुत मैक्सिमम से मैक्सिमम लोग इसे देख सकें और इसे सीख सकें, क्योंकि इसमें आपको trading strategy से लेकर के रिस्क मैनेजमेंट, पोजीशन साइजिंग सब कुछ है। 15 साल की trading से मैंने जो भी सीखा, जो भी बेस्ट चीज़ थी वो इस video प्रोग्राम में है। ये 3 घंटे का video प्रोग्राम है, अगर आपको ज्वाइन करना है तो लिंक इस video के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, वहां से ज्वाइन कर सकते हैं। रिक्वेस्ट मिले कि 3 घंटे के अंदर अंदर हम एक्सेस दे देते हैं। तो चलिए अभी स्ट्रेटजी सीखते हैं। सबसे पहले बात करते हैं टाइम फ्रेम की। हमारा इसमें टाइम फ्रेम क्या होगा दोस्तों? वैसे तो हमें इसमें डेली टाइम फ्रेम की जरूरत पड़ेगी। डेली टाइम फ्रेम हमें चाहिए लेवल्स का पता करने के लिए कि हमें कब trade करना है और कब trade नहीं करना है, लेकिन हम इसे इंट्राडे बेसिस पर भी इस्तेमाल कर सकते हैं। मैं पर्सनली इसे इंट्राडे बेसिस पर करता हूँ, 15 मिनट का चार्ट इस्तेमाल करके। लेकिन लेवल फाइंड आउट करने के लिए हमें इसे डेली टाइम फ्रेम पर सेट करना होगा, यानी कि वन डे टाइम फ्रेम पर सेट करना होगा। तो चलिए पहले शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं कि इसमें दो लेवल्स की जरूरत पड़ती है स्ट्रेटजी में, एक हाई और एक लो। जब भी, भी मैं हाई और लो की बात करूंगा तो उसके लिए इन इस candlestick की तरफ में ध्यान देना जरूरी है। ये डेली candlesticks है, ये प्रीवियस डे की candlestick है। ये मान के चलिए कि ये प्रीवियस डे की candlestick है, यानी कि कल की, और ये परसों की है, यानी कि डे बिफोर प्रीवियस डे। ये दो candlestick की हमें सिर्फ दो ही candlestick देखनी है डेली बेसिस पर। अब इसमें क्या क्या चीज़ की जरूरत है हमें? इसमें हमें सबसे पहले दोनों candlestick में से जो भी हाईएस्ट पॉइंट होगा, हाई होगा, अगर इस candlestick का हाई होता तो वो हाई, इस candlestick का हाई चाहिए तो ये वाला हाई। तो दोनों candlesticks में से प्रीवियस दिन की, प्रीवियस दो दिनों की जो भी हाई है वो एक तो कैंडल चाहिए हमें, वो लेवल चाहिए हमें, और दूसरा लेवल चाहिए जो भी लो है, यानी कि दोनों candlesticks में से जो भी लोवेस्ट लो है वो हमें चाहिए। तो ये दो लेवल्स की हमें जरूरत पड़ेगी। जब भी मैं कहूँगा हाई लो, तो हाई लो का मतलब है कि इन दोनों प्रीवियस दो दिनों की दो कैंडल्स का जो भी हाईएस्ट हाई है और जो भी लोवेस्ट लो है उसकी बात कर रहा हूं मैं। जब भी मैं हाई कहूंगा तो हाई है और जब भी लो कहूंगा तो प्रीवियस दो दिनों का लो है। अब सवाल उठता है कि हमें एंट्री कब करनी चाहिए। ये दो candlestick तो हमारे सामने अभी है, ये प्रीवियस डे की candlestick है और ये डे बिफोर प्रीवियस डे की candlestick है। ये आज की candlestick है, ये मान के चलिए कि ये आज की candlestick है, आज मार्केट चल रही है, ऊपर की साइड में जा रही है। जैसे कि मैंने आपको बताया था कि ये दो लेवल्स हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, एक है हाई वाला लेवल और एक है लो वाला लेवल, दोनों candlestick का जो भी लो है। जब भी, भी bank nifty या फिर nifty हाई या फिर लो को ऊपर की साइड में तोड़ती है तो वो इंपॉर्टेंट पॉइंट हो जाएगा हमारी स्ट्रेटजी का एंट्री के लिए। तो जैसे कि इसमें ग्राफ में देख पा रहे हो आप, ये जो लेवल था हाईएस्ट हाई था, हाईएस्ट हाई को ये वाली कैंडल, ये वाली कैंडल है आज की कैंडल, आज की कैंडल जैसे ही ऊपर की साइड में तोड़ती है वहां पे हमारी बाई पोजीशन क्रिएट होगी। लेकिन बाई पोजीशन इस लेवल के पास में बिल्कुल इस लेवल को टच कर दिया तो वहां पे एंट्री नहीं करनी है, हमें एंट्री करनी है ये जो हाईएस्ट हाई था दो कैंडल का उसके 40 पॉइंट ऊपर bank nifty के केस में, और nifty के केस में 20 पॉइंट्स, यहाँ पे bank nifty में 40 पॉइंट और nifty में 20 पॉइंट्स। ये बफर है, ये हमारे लिए बफर रहेगा। तो ऐसा क्यों कर रहे हैं, क्योंकि कई बार स्टॉप लॉस हंटिंग होती है, तो जो भी हाई होगा उसमें टच करके वापस से आ जाएगा, तो उसे अवॉइड करने के लिए हम यहाँ पे हमारी बाई पोजीशन 40 पॉइंट ऊपर क्रिएट कर रहे हैं। ये बाई का केस है, ये बाई का केस बता रहा हूँ आपको। और सेल के केस में उसका उल्टा है, जैसे कि हमने देखा था ये हाई है दो कैंडल का, ये लो है दोनों कैंडल का लोएस्ट लो, और यहाँ पर इसने इसे तोड़ दिया नीचे की साइड में, तो नीचे की साइड में 40 पॉइंट नीचे की साइड में हम उसे शॉर्ट कर सकते हैं। यानी कि बाई का भी बता दिया, शॉर्ट का भी बता दिया। अभी ग्राफ के ऊपर चलते हैं और इस स्ट्रेटेजी को अच्छे से समझते हैं। ये bank nifty फ्यूचर का चार्ट है, क्योंकि हम फ्यूचर trade कर रहे हैं तो फ्यूचर का ही चार्ट देखेंगे। और मैंने इसे टाइम फ्रेम पर सेट कर लिया 15 मिनट्स पर, यानी कि 15 मिनट पर। और ये जो वर्टिकल लाइंस देख पा रहे हो आप, ये ग्रे वर्टिकल लाइंस, ये डे सेपरेट कर रही हैं, यानी कि ये 20 तारीख है तो ये 21 तारीख का यहाँ से है, तो ताकि वीडियो में समझाने में आसानी हो इसलिए इसे हाईलाइट कर दिया है, ये डे को सेपरेट कर दिया गया है। अभी जैसे कि मैंने पहले बताया था, मान के चलिए ये आज का दिन है, राइट। जैसा कि मैंने पहले बताया था कि प्रीवियस दोनों दो डे का, प्रीवियस दो डे का हाई और लो हमें मार्क कर लेना है। आपका जो भी सॉफ्टवेयर आप यूज कर रहे हो, जो भी ब्रोकर द्वारा प्रोवाइड किया गया सॉफ्टवेयर यूज कर रहे हो, उसमें हाई और लो को मार्क कर लीजिए। तो ये दोनों दिनों का, यानी कि 19 और 20 तारीख का हाई कौन सा था, ये वाला लेवल, यहाँ पर कैंडल थी, तो ये मैंने मार्क कर लिया येलो कलर से। और लो कौन सा था, लो था ये, राइट। तो इन दोनों दिन, प्रीवियस दोनों दिनों का हमें हाई और लो पता चल गया। अभी हमें trade कब करना है, जैसे कि हमारी स्ट्रेटजी की रिक्वायरमेंट है, जब इसे क्रॉस कर देता है ऊपर की साइड में, यानी कि ये लेवल है, ये लेवल कितने के आसपास में है, येलो लेवल जो हाई था ये 34,026 के आसपास में है, राइट। तो 34,026 के प्लस 40 पॉइंट्स, यानी कि 34,066 पर हम इसे trade करेंगे, राइट, बाई करेंगे। तो इसी कैंडल में अगर आप दे, देखोगे हाई बनाया था 34,090, तो यही कैंडल पर हमारी एंट्री पोजीशन यहाँ पर क्रिएट हो जाएगी। मैं इसे खिसका देता हूँ ताकि आपको समझ में आ सके आसानी से।
तो ये 34,065 पर यहाँ पर हमारी बाई पोजीशन क्रिएट हो गई। अभी इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि हमारी स्टॉप लॉस क्या होगी और हमारा टारगेट क्या होगा। दोस्तों स्टॉप लॉस इस केस में हम 0.5 परसेंट लेते हैं, यानी कि bank nifty अगर 34,000 हमने एंट्री कितने पे ली है, हमने एंट्री ली है 34,066 पर एंट्री ली है, तो उसका 0.5 परसेंट कितना होता है, 0.5 परसेंट करीब करीब 170 पॉइंट का होता है, राइट। तो 170 पे हम हमारी टारगेट हो जाएगी। तो यहाँ से हम, मैं आपको लगा करके ही दिखा देता हूँ, यहाँ पे हमने की बाई, राइट, हमारा स्टॉप लॉस हो गया 0.5 परसेंट, 0.5 परसेंट यानी कि 170 पॉइंट का 0.5 परसेंट, एक सौ सत्तर पॉइंट का स्टॉप लॉस हो गया। और जो हमारा पहला टारगेट होगा वो भी होगा 170 पॉइंट का, यानी कि 0.5 का ही स्टॉप लॉस है और 0.5 का ही टारगेट है। बहुत ही सिंपल सा है। लेकिन इसमें इंपॉर्टेंट ये है कि हम इसमें एक ही जगह पे एंट्री नहीं करेंगे, इसमें हम दो एंट्रीज लेंगे, यानी कि दो लॉट की एंट्री करते हैं स्ट्रेटजी में। एक, एक को एग्जिट कर देंगे 0.5 परसेंट जैसे ही आ जाता है वैसे ही एक लॉट को वहां पे एग्जिट कर देते हैं और दूसरे लॉट, लॉट का स्टॉप लॉस हम जो भी बाई प्राइस होगा वहां पे कर लेते हैं। और जैसे जैसे bank nifty 0.35 परसेंट ऊपर की साइड में मूव करता है वैसे वैसे हम भी अपने स्टॉप लॉस को 0.35 परसेंट ऊपर की साइड में खिसकाते चलते हैं। तो इससे हमें जो भी मैक्सिमम बड़ा मूवमेंट आएगा bank nifty में उसे कैच करने में आसानी होगी और वहां से हम ज्यादा से ज्यादा पैसा कमा सकते हैं। इस बड़े मूव को पकड़ना बहुत ही इंपॉर्टेंट है दोस्तों। अगर हम फिक्स अगर 0.5 परसेंट पे एग्जिट कर देंगे ना तो बड़े मूवमेंट को हम कैच नहीं कर पाएंगे और अच्छे खासा पैसा कमाने की अपॉर्चुनिटी को गवा देंगे। इस केस में तो हमारा जो दूसरा स्टॉप लॉस था, जो भी देखिए यहाँ पे, यहाँ पे हमारी एंट्री हुई थी और ये हमारा फर्स्ट टारगेट अचीव हो गया था, लेकिन फर्स्ट टारगेट को अचीव करने के बाद में जो ट्रेलिंग स्टॉप लॉस था ना वो यहाँ पे हिट हो गया था। तो इस केस में हमारा दूसरा स्टॉप लॉस जो था वो एंट्री प्राइस पे एग्जिट हो गया था, यानी कि एक लॉट पे हमें इसमें फायदा हुआ था। अभी आगे देखते हैं कि आगे कैसे काम करता है। ये प्रीवियस दो का देख लिया, अभी हमने ये प्रीवियस दो का देखना है, ये वाले दिन को trade करने के लिए, राइट। तो इसको बताने के लिए दो दिनों का हाई क्या था, हाई था ये वाला एरिया, येलो लाइन, ये वाला एरिया था हमारा हाई दोनों दिनों का। और लो क्या था, लो था इन दोनों दिनों का ये वाला, राइट, ये वाला लो था इस, इस candlestick पे। तो ये दोनों दिनों का एरिया हमने फाइंड आउट कर लिया इस दिन को trade करने के लिए, राइट। अभी एंट्री कब होगी, इसके ऊपर जाता है तो बाई करेंगे और अगर इस लाइन के नीचे जाता है तो हम शॉर्ट करेंगे, 40 पॉइंट नीचे शॉर्ट करेंगे, राइट। तो 40 पॉइंट नीचे मतलब ये एरिया है हमारा, जो भी एरिया फाइंड आउट 33,654, यानी कि 40 पॉइंट्स यानी कि हो गया माइनस करना है इसमें से 33,614 पे हमारी एंट्री होगी शॉर्ट की। इस केस में शॉर्ट trade का मैं आपको यहाँ से दिखा देता हूँ, शॉर्ट पोजीशन 33,600 एंड नाइनटीन, ये एरिया के पास में हमारी शॉर्ट पोजीशन क्रिएट हो जाएगी। स्टॉप लॉस कितना होगा? स्टॉप लॉस होगा 0.5%, बहुत ही फिक्स स्टॉप लॉस है। और टारगेट भी, पहला टारगेट कितना होगा? पहला टारगेट होगा 0.5%। जैसे कि आप देख पा रहे हो यहाँ पे उसी दिन हमारा फर्स्ट टारगेट हिट हो, हो गया था और नेक्स्ट डे ओपन होने के बाद में ट्रेलिंग स्टॉप लॉस भी हिट हो गया था। लेकिन अगर आप पीछे जा करके देखोगे ना तो जो सेकंड लॉट है उसने बहुत ही अमेजिंग रिजल्ट्स दिए हैं। एक वो मैं दिखा देता हूँ बिफोर आपको ये वीडियो को वाइंड अप करने से पहले कि कैसे ये स्ट्रेटजी ने मैक्सिमम प्रॉफिट्स दिए हैं कुछ दिनों में। अच्छा, दूसरी इंपॉर्टेंट बात यह है कि इसे कब trade नहीं करना है। दोस्तों, जब भी, भी मार्केट की जो रेंज है, पिछले दो दिनों की रेंज, जो दो दिन हम देख रहे हैं, अगर वो ढाई परसेंट से ज़्यादा रेंज है ना, तो उस दिन आप इसे अवॉइड कर दीजिए। या फिर जिस दिन गैप अप्स होते हैं, बड़े बड़े गैप अप आते हैं, इस दिन आप trade मत कीजिए उसको। वैसे भी एग्जीक्यूट नहीं हुआ था trade इसमें, लेकिन आप जिस दिन बड़े बड़े गैप अप्स आते हैं उस दिन छोड़ दीजिए, उस दिन मत trade कीजिए, क्योंकि उस दिन आप अपने हाथ जला सकते हैं। ये वाले, इस वाले इसको दिखाता हूँ आपको। ये प्रीवियस दो था और ये था, राइट। तो इन दोनों दिनों का हम हाई और लो मार्क कर लेते हैं। हाई था ये और लो था नीचे यहाँ पे। अब जैसे ही bank nifty ने इस कैंडल ने ऊपर की साइड में तोड़ा, इसके 40 पॉइंट्स अब हम क्या करेंगे, बाई कर लेंगे अपनी पोजीशन को। यहाँ पे हम हमारी एंट्री पोजीशन क्रिएट कर देंगे। स्टॉप लॉस कितना होगा, 0.5% का। टारगेट कितना होगा, पहला टारगेट होगा 0.5% का, यहाँ पे, यहाँ के आसपास होगा, राइट। तो पहला बहुत ही जल्दी अचीव हो गया था, उसी कैंडल में, उसके एक दो कैंडल में ही हमारा फर्स्ट टारगेट अचीव हो गया था इस केस में। लेकिन अगर आप देखोगे तो सेकंड जो हमारा लॉट होगा, पहला लॉट तो हमने यहाँ पे एग्जिट कर दिया 170 पॉइंट पे, लेकिन दूसरा लॉट उसमें ट्रेलिंग स्टॉप लॉस कभी नहीं हिट हुआ। अब zero point three point zero point three five percent आप अगर ऊपर की साइड में मूव करते भी जाते करते भी जाते तो एंड तक, towards the end of the day, यहाँ तक आपको पूरा का पूरा टारगेट देखने को मिलता। और ये कितने पॉइंट का होता, ये अगर यहाँ से क्लोजिंग लेते हैं और यहाँ पे हमारी एंट्री हुई थी, एंट्री से ये था 729 पॉइंट्स का आपको मूवमेंट देखने को मिल जाता है bank nifty में। तो ये स्ट्रेटजी बहुत ही अमेजिंग है, इसने जो पास्ट में रिजल्ट्स दिए हैं बहुत ही एस्टाउंडिंग है और मैं इसे पर्सनली बहुत ज़्यादा यूज़ करता हूँ। तो आई होप कि आपको इस वीडियो में काफ़ी कुछ सीखने को मिला होगा। अगर हाँ तो प्लीज़ लाइक द video और हमारे चैनल से ज़रूर सब्सक्राइब करें। Thank you so much for watching.